साथियों, आज कल आपने सुना होगा, देश में बहुत बोला जाता है, सब दूर सुनाई देता है, भोकल फॉर लोकल, जो अपने घर के आस्पाच चीजे बन रही हैं, स्थानिय स्तर पर बन रही हैं, उस पर मान करना, उसका गर्व करना, उसे प्रोथसाहित करना, यही हैं वोकल फॉर लोकल, लेकिन यह वोकल फॉर लोकल की भावना, तब और मजबूत होगी, जब इसे एक भारत, स्रेष्ट भारत की भावना से शक्ती मिलेगी, हर्याना की किसी चीज की शबद में, मैं तमिल नाडू में रहता हूं, मुझे गर्व होना चाहिए, केरल की किसी चीज का मैं हिमाचल में रहता हूं, मुझे गर्व होना चाहिए, एक छेत्र के लोकल प्रोड़क्ट पर दूसराख शेत्र भी गर्व करेगा, उसे प्रोचाहिट करेगा, तभी लोकल प्रोड़क्ट की पहुंच देश भर में होगी, उसमें एक ग्लोबल प्रोड़क्ट बनने की ताकत पैदा होगी। साथियों, ये वोकल पर लोकल, ये आत्मनिर भर भारत अभ्यान, इनकी सभलता आप जैसे नवजवानों पर टिकी हुई है। और आज जब मेरे सामने NCC और NSS के इतने सारे नवजवान है, उनको तो सिख्षा, दिख्षा, सिष्ट सब यही दिखिया जाता है। मैं आज आपको एक छोटा सा काम दे रा चाहता हूँ, और देश भर के मारे NCC के नवजवान मुझे जरूर इस काम में मदद करेंगे। आप एक काम कीजिए, सुबह उठ करके आपको सोने तक, जिन चीजों का आप उपयोग करते हैं, कुछ पेश हो, प्रस हो, कांगा हो, कुछ भी, कुछ भी, घर में AC हो, मोबाइल फोन हो, जो भी, जराद देखिये तो, कितनी चीजों की आपको जरूरत होती हैं दिन भर में और उसमें से कितनी चीजे हैं, जिसमें हमारे देश के मजदूर के पसीने की महग है, कितनी चीजे हैं, जिसमें हमारे इस महान देश की मिट्टी की सुगंद है, आप चौक जाएंगे, जाने, अंजाने में, इतनी चीजें, विदेश की हमारे जीवन में गुज गई हैं, हमें पता तक नहीं हैं, एक बार उस पर देखेंगे, तो पता चलेगा, कि आत्म निर्भरत भारत बनाने का सबसे पहला करतव्य, हमीशे शुरू होना चाहिए, इसका मतलब मैं यह नहीं कह रहा हूँ, कि आपके पास कोई विदेशी चीज है, तो कल जाके भैट दो, यह मैंने कह रहा हूँ, मैं यह भी नहीं कह रहा हूँ, कि दुनिया में कोई अच्छी चीज हो, हमारी यह नहीं हो, तो उसको लेने से मना करें, यह नहीं हो सकता, लेकिन हमें पता तक रही है, ऐसी ऐसी चीजे हमारे रोजमरा की जिंदगी में हमें एक प्रकार से गुलाम बना दिया है, मान से आगर करोंगा, एन्सीसी एन्सेस के सिस्तबद नौजमारों से आगर करोंगा, आप अपने परिवार के सब को बिठा करके ज़रा सुची बनाइए, एक बार देखिए, फिर आपको कभी मेरी बात को याद दे करना पड़ेगा, आपकी आत्मा कहेगी, कि हमने हमारे देश का कितना नुक्षान कर दिया है, साथियों, भारत, आत्म निर्भर किसी के कहने भर से ही नहीं होगा, बलकि जैसा मैंने कहा, आप जैसे देश के युवा साथियों के करने से ही होगा, और आप ये तब और ज्यादा बहतर तरीके से कर पाएंगे, जब आपके पास जरूरी स्किल सेट होगा, साथियों स्किल के काउशल के इसी महत्व को देखते हुए ही, 2014 में सरकार बनते ही, स्किल डेवलप्मेंट के लिए विशेश मंत्रालाई बढाये गया, इस अभ्यान के तहत अब तक, साड़े-पांच करोड से अधिक युवा साथियों को, अलग-अलग कला और काउशल की ट्रेनिंग दी जा तुकी है, काउशल वकास के इस कारकम के तहट स्रिप ट्रेनिंग ही नहीं दी जा रही बलकि लाखो युवाओं को रोजगार और स्वरोजगार में मदद भी की जा रहे हैं। लक्स ये है कि भारत के पास स्किल युवा भी हो और स्किल सेट के आधार को उन्हें रोजगार के नए आउसर भी मिले।